कुछ लोगों में गलत फेहमी होती है कि केले के सेवन से इंसान मोटा हो जाता है केले के सेवन के साथ वकाउट करना जरूरी होता है यदि आप वकाउट कम और केले का सेवन तैमात्रा से ज्यादा करते हैं तो आपके शरीर पर चर्वी बढ़ सकती है डिप्रेशन से राहत कई रिसच से साफ हुआ है कि केले का सेवन डिप्रेशन के रोगियों को आराम देता है केले में ऐसा प्रोटीन पाया जाता है जो आपको रिलेक्स फील कराता है यही कारण है कि डिप्रेशन का मरीज जब भी केले का सेवन करता है तो उसे राहत मिलती है इसके अलावा केले में पाया जाने वाला विटामिन बीच है शरीर में ब्लड ग्लूकोज के लेवल को ठीक रखता है आयरन, अनीमिया यानी शरीर में हीमोगलोबिन की कमी यदि आप भी अनीमिया के शिकार हैं तो आपको केला अवश्य खाना चाहिए केले के सेवन से शरीर में आयरन की कमी धीरे-धीरे कम होती है और आपकी अनीमिया की समस्या में भी सुधार होता है कबज, केला पेट में हुने वाली कबज की परेशानी से राहत देता है आप इस बगोल की गुसी या दूद के साथ केले का सेवन प्रति दिन रात में सोते समय करें ऐसा करने पर आपको पेट में हुने वाली कबज और गैस की समस्या से राहत मिलेगी ताकत बढ़ाए केले का सेवन शरीर में खून की मात्रा बढ़ा कर शरीर की ताकत बढ़ाता है प्रति दिन केला और दूद का सेवन करने से व्यक्ति कुछ ही दिनों में दुरुस्त हो जाता है और उसके शरीर हश्ट पुष्ट हो जाता है सूखी खांसी में आराम दायक अब इसमें दूद और सफेद इलाईची मिला कर पिएं। पाचन क्रिया को बहतर बनाएं। केले में पाई जाने वाले फाइबर से पाचन क्रिया सही रहती है। पाचन क्रिया सही रहने का परिनाम यह होता है कि आप तमाम बीमारियों से दूर रहते हैं। यदि आप भी रोजाना केले का सेवन करते हैं तो आपकी पाचन प्रिया अच्छी रहेगी. प्रदर रोग में फायदे मंद करता है. लूज मोशन में फायदा करें. यदि आपके घर में किसी को दस्त लग गए हैं तो पके केले को फेंट कर मक्खन की तरह बना लें. अब इसमें कुछ दाने मिश्री के मिलाकर दिन में दो से तीन बार लें. ऐसा करने से लूज मोशन की समस्या में आराम मिलेगा. खून पतला करने में सहायक. केले का सेवन खून को पतला कर धमियों में रक्त का संचालन दुरूस्त करता है. केले में पाया जाने वाला मेगनिशियम शरीर में जाकर रक्त में कॉलेस्टरॉल की मात्रा को कम करता है. कॉलेस्टरॉल की मात्रा कम होने से धमियों में रक्त का संचालन सही रहता है अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कॉमेंट और शेय कीजिए ऐसी ही और रोचक खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थांक यू